हलो, what's up दोस्तों, कैसे हैं आप सभी, फिर से एक बार स्वागत है, आपके अपने चानल में सही जवाब में, दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं कि WHO याने कि World Health Organization जो है, वो किस तरीके से काम करती है, इनके गोल्स क्या है, ये कब फाउंड हुई थी, और इनके काम क्या क्या होत दोस्तों, ऐसे ही informative वीडियोस देखने के लिए चैनल को फटा-फच सब्सक्राइब कर दीजिए, तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं, तो दोस्तों, अगर मैं introduction आपको दू कि क्या है WHO, तो WHO एक ऐसी organization है, जो कि पूरे विश्वे में, कभी भी अगर emergency आती है, health emergency आती है कोई pandemic breakout हो जाता है, तो ऐसे में ये पूरी health organization, जो है, world health organization, तो वो जो है, वो countries को वहाँ पर guidelines provide करते हैं, vaccination programs कैसे करना है, इसके बारे में बताते हैं, तो ये सारे जो है, वो अलग-अलग countries के अंदर इनके offices हैं, और वहाँ से ये लोग operate करते हैं, और एक इनका headquarter भी है, तो इसके पहले काफी सारे जो है, वो success records भी हैं, जैसे कि smallpox को पूरी तरीके से इन्होंने अपने vaccination program के जरी eradicate किया था, 99% polio को भी eradicate कर दिया है, लेकिन कई बार इनका criticism भी हुआ है, जैसे कि 2014 में जो Ebola outbreak हुआ था, तब इनका response time बहुत जादा slow था, इन्होंने quick actions नहीं लिये अभी जो latest COVID-19 outbreak हुआ था, तब भी इनका जो भी कोई response है, उसकी उपर काफी उंगलिया उठी थी, तो खेर, कहने की बात यह है, कि इसका main objective यह है, कि हर एक country को जो है, वो health के front पर जादा से जादा सहयोग दिया जाए, और वहाँ पर guidelines ते की जाए, तो यह इसका main reason है, या main motto है, इसको form करने के पीछे, तो दोसों आब यह जान लेते हैं, कि यह World Health Organization जो है, वो शुरू कब हुई, कब form हुई, तो यह शुरू हुई थी 1948 के अंदर, याने कि 1948 में World Health Organization की जो है, वो वहाँ पर स्थापना हो गई थी, और तब इनका main goal जो था, वो था कि बच्चे, औरत गाइडलाइन्स प्रोवाइड करना, जो जरूरी चीजे हैं, जो टेक्निकल मशीनरी बगारा है, जो जरूरी चीजे हैं, उनके बारे में गाइडलाइन्स बताना, या उन चीजों का जो है, वो हॉस्पिटल के अंदर सही स्टॉक है या नहीं, इसकी तरफ ध्यान देना, ये इनका में तब जो है, वो मोटू हुआ करता था, इसके अलावा ट्यूबर किलोसिस को पूरी तरीके से एराडिकेट करना, ये भी इनके अजंडे पर था, इसके अलावा सैनिटेशन, यानि के साफ सुतरा महौल रखना, अलग-अलग कंट्रीज के अंदर जहां पर बिल दोसों अब ये बात आती है कि आज की जमाने में WHO क्या करता है, तो दोसों पहले मैं आपके बता दू कि WHO जो है, वो UN की ही एक हम कह सकते हैं कि subsidy है या उनका ही एक हिस्सा है तो आज के जमाने में WHO जो है वो सबसे पहले बात तो health के उपर ध्यान देता है Adulterated Food की तरफ ध्यान देता है Road Safety ये इनका agenda है Tobacco Use, Drug Use ये भी इनका agenda रहता है इसके अलावा 1977 से WHO ने जो है वो Essential Medicines की एक जो है वो लिस्स बना करके रखी है और पूरे world में जहाँ जहाँ पर WHO काम करता है वहाँ पर ये guidelines उन्होंने जारी कर दी है उन लिस्स को जारी कर दिया है कि कोई भी अगर hospital है तो उनके अंदर जो भी ये essential medicals होते हैं उनका पूरा का पूरा stock होना चाहिए इसके अलावा जो technical machines है जैसे की x-ray machines हो गई, ultrasound machines हो गई अलग-अलग तरीके के test करने के लिए machines हो गई तो उन machines को भी कौन से कौन से रखने चाहिए, कौन से कौन से machines ज़रूरी है एक अच्छा treatment पाने के लिए तो इसकी भी उन्होंने एक list बना करके रखी है, वो सारी machinery जो है, वो हर एक country की अंदर बड़े-बड़े जगावों पर मौझूद हो इसके लिए ये लोग कोशिश करते हैं, वहाँ पर उन machines को पहुचाने की कोशिश करते हैं तो दोस्तों इनी सारे जो है वो safety measures या उनकी तरफ से जो भी कोई और measures लिए गए, उनका result ही ये दिखा कि 1979 में उन्होंने smallpox को पूरी तरीके से eradicate कर दिया, उनकी vaccination program की विजए से और जैसा है मैंने पहले कहा कि 99% polio को भी उन्होंने वहाँ पर eradicate कर दिया, इसकी अलावा दोस्तों 2003 में चाइना में severe acute respiratory syndrome नाम की एक जो है वो बीमारी आई हुई थी और वो एक pandemic जैसा ही था, epidemic था हम ये कहें, तो ये 2003 के अंदर आया था, तो तब भी WHO ने जो है, वो उसक के बाद उन्होंने उसको control कर लिया था, हलाकि तब भी चाइना के ऊपर काफी ज़्यादा वहाँ पर जो है, वो उंगलिया उठी थी, उनके ऊपर ये भी आरोब किया था, कि 2003 में ये जब outbreak हुआ था, तो economically बहुत ज़्यादा setback बैठने की डर से, उन्होंने जो है, वो इस autonomy है, वो collapse कर जाएगी, और फिर सारा जो है, उनका बेडा गर खो जाएगा, तो इसकी वज़या से उन्होंने उसको downplay किया था, ये उंगले उनके उपर जरूर उठती है, लेकिन फिर भी WHO ने वहाँ पर जो है, वो सारे guidelines वगेरा, वहाँ पर provide किये थे, वहाँ पर wide vaccination program वहा कि अभी देखिए कि यहाँ पर pandemic, जो है, global pandemic, COVID-19, यह outbreak हो चुका था, तो इसकी वज़य से, WHO की agenda पर अब ये चीज़े आ गई है, कि कम से कम, 1 billion लोगों को, 1 billion लोगों को जो है, वो वहाँ पर ज्यादा से ज्यादा अच्छी health services provide की जाए, यानि कि जो भी कोई आरोगिस वि जाए, इसके अलावा, ऐसे जो pandemics है, उनसे 1 billion लोगों को जो है, वो बचाया जाए, या ऐसी कोई vaccines तैयार की जाए, जिससे कि ऐसे pandemics में जादा लोग ना मरे, जादा से जादा लोग protected रहें, इसके अलावा, standard of living उन लोगों का अच्छा हो, वहाँ पर sanitation की सारी सुविदाय मौझूद हो, और better health services हो, ये भी इनके agenda पर फिलहाल आ चुका है, क्योंकि जिस तरीके से ये outbreak हुआ था, उसके बाद WHO को काफी अपनी नीतियों के उपर जो है, वो सोचना पड़ा और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक हम किस तरीके से support पहुचा पाएं, इसके लिए उनक को सोचना पड़ा था, वहाँ पर वो सोचने किने मजबूर हो गए थे, तो दोस्तों अब बात आती है कि WHO को चलाता कौन है, तो WHO को चलाने वाली जो countries है, वो 149 है, 149 अलग-अलग countries है, जिनके delegates वहाँ पर होते हैं, और वो सम मिलकर के जो है, वो WHO को डायरेक्टरेट जनरल वहाँ पर चूज करते हैं, वहाँ पर elect करते हैं, तो 2017 में जो है, वो पहला आफ्रिकन वंच का जो आदमी है, वो WHO का डायरेक्टरेट जनरल हुआ था, और उसी election के अंदर, जितने भी 149 countries है, उनमें से सभी के vote को equal वहाँ पर वेटेज दिया गया था, और जो आदमी आदम गैबरियोसिस, तो टेडरोस आदम गैबरियोसिस ये उनका नाम है, ये 2017 में 5 साल के लिए वहाँ पर elect हुए थे, तो ये elect हुआ आदमी क्या करता है, तो सबसे पहली बात तो पूरे World Health Organization का एक annually budget set करता है, तो वो budget जो है, वो सारे countries के जो delegates वहाँ पर बैठे हुए होत पिर Directorate General की ओर से जो है, वो ये budget वहाँ पर approve किया जाता है, तो दोस्तों WHO का budget क्या है, तो 2020 और 2021 के annual year के लिए वहाँ पर budget उनका दिया गया है 5.8 billion dollars, तो पिछला जो budget हुआ था, उससे 1.4 billion dollars यहाँ पर budget जादा है, अब की बार क्योंकि जो भी कोई outbreak हुआ था, वो सब ने और सबने यह महसूस किया है कि यहाँ पर health services के उपर काम करना, health infrastructure के उपर काम करना कितना जादा जरूरी है, इसकी वज़े से यह जो budget है, उसके अंदर 1.4 billion dollars की यहाँ पर बड़ोतरी हुई है, अब बात यह आती है कि इतना सारा पैसा आता कहां से है, तो यहाँ पर जो भी उनसे आता है, तो यह donate करने में सबसे बड़े देश या सबसे बड़े लोग कौन से हैं, तो सबसे पहली बात तो Bill and Matinda Gates Foundation जो है, जो Bill Gates ने वहाँ पर उसका foundation रखी थी, तो उनकी तरफ से बहुत बड़ा share यहाँ पर आता है, इसके अलावा USA की तरफ से भी बहुत बड़ा share आता है, और UK की तरफ से भी बहुत बड़ा share आता है, तो यह तीन जो है, वो मेन इसके donors हैं, वो बहुत ज़्यादा मातरा में जो है, वो donations देते हैं, हाला कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा politics भी आ गया है, दुरभा गिवश, क्योंकि यहाँ पर हर एक country जो है, वो यहाँ पर पूरी जो उनकी funding है, वो cut down करने का वहाँ पर धमकी दी थी, क्योंकि USA का जो कहना था, उसके खिलाब कुछ वहाँ पर जो है, वो चीजे सम्मत हुई थी, वहाँ पर कुछ चीजों को लाया गया था, तो Donald Trump ने वहाँ पर threaten किया था, कि हम हमारे जो donations हैं, वो आपको दें क्योंकि अभी की गड़ी में चाइना के बहुत सारे लोग WHO के अंदर हैं, तो अमेरिका ये चाहता है कि चाइना की लोग जो हैं, वो कम से कम हो, हमारा influence जादा हो, तो इसकी अंदर बहुत बड़ा politics भी आ गया है, और क्योंकि यहाँ पर WHO की अंदर जो सारी funding आती है, वो members क की तरफ से कम और ये जो voluntary donations आती है, उनसे जादा हो रही है, तो इसकी वजह से उनका जो एक structure है WHO का, इसकी उपर बहुत जादा pressure पड़ रहा है, क्योंकि ये जो बाहर के donors हैं, उनकी पैसे के उपर अगर WHO बहुत जादा dependent रहेगा, तो वो जो कहेंगे, वो WHO को करना पड़े है, लेकिन इसकी वजह से हमारे उपर pressure भी बहुत जादा बढ़ रहा है, अगर 2020 की बात की जाए, तो US की तरफ से यहाँ पर 594 million US dollars के जो है, वो donation यहाँ पर WHO को गया था, तो इस donation के साथ जो है, वो USA third largest donation वाला हो जाता है, वहाँ पर donor हो जाता है, तो इस से सारी कहान ही जो WHO यहाँ पर world epidemics, pandemics जो है, या emergencies जो है, उनको किस तरीके से react करते हैं, उनकी काम की जो है, वो तरीका क्या होता है, तो सबसे पहली बात तो वो hope करते हैं, या वो ऐसी अपेक्षा रखते हैं, कि किसी भी country के अंदर अगर ऐसा कोई भी virus आया हुआ है, तो वो country जल्द से जल् है, वो WHO को इतला कर दे, उनको alert कर दे, लेकिन जाहिर सी बात है, कि countries ऐसा नहीं करती है, क्योंकि वो इस बात से डर्दी है, कि अगर उन्होंने ये WHO को report कर दिया, ये बात जो है, वो पूरे world में फैल जाएगी, और फिर उनका जो trade है, उसके उपर बहुत सारी restrictions आ जाएगी और country का जो economic पूरा structure है, वो ढह जाएगा, उनके अंदर पैसा flow होना बंध हो जाएगा, तो इससे countries डर्ती है, जिसकी वज़े से वो वहाँ पर report नहीं करती है, कि हमारे यहाँ पर कोई ऐसा disease आया हुआ है, या virus आया हुआ है, तो ऐसी अगर कोई भी खबर WHO को मिलती है, या country इतला करती है उनको, तो वो एक चीज़ डिकलेर करती है, जिसका नाम है यहाँ पर, Public Health Emergency of International Concern, जिसका short form होता है, PHEIC, तो यह डिकलेर करने के बाद जो है, वो वहाँ पर WHO action में आ जाती है, और फिर उसकी उपर extensive research वगरा भी शुरू हो जाता है, साथी साथ उस country को जो है, वो guidelines भी provide की जाती है, कि इस virus को अभी रोकने के लिए, या लोगों को कम से कम इस से contracted हो वो लोग, इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, तो में भी वहाँ पर lockdown जैसे सुझाव दिये जाते हैं, कि अभी आप trade के उपर और लोगों के movement के उपर अभी यहाँ पर restriction डाल दीज आप इसके वो किस तरीके से react कीजिएगा, और साथी साथ WHO इसका भी ध्यान रखता है, कि वो country कहीं जादा overreact ना कर जाए, जिसकी वज़ए से उनकी economy के उपर और पूरे world की economy के उपर उसकी वज़ए से कोई strain आए या कोई वहाँ पर पर परिणाम हो जाए, तो इसकी के पास कोई vaccine है, तो उनके साथ भी WHO coordinate करता है, और vaccine पहुचाने की व्योस्था जो है, वो करता है या उसके अंदर सहयोग देता है, इसके अलावा दोस्तों बाकी की guidelines भी WHO वहाँ पर देता है, कि माल लिजे कि वहाँ पर virus आ चुका है, तो अभी क्या करना है, वैक्सिनेशन है, वो तो अभी का है, COVID-19, तो COVID-19 की तरफ WHO नो किस तरीके से address किया, तो सबसे पहली बात तो उन्होंने चाइना के उपर ये blame किया था, कि चाइना ने उसको report ही नहीं किया, जब चाइना के अंदर काफी सारी deaths होने लगे, तब चाइना ने उसको report किया, तब WHO ने उसको world pandemic का करार दिया, तो बाद में भी, जब ये उनको पता चला, उसके बाद में भी ऐसी उंगलिया उठाई गई, कि WHO ने जितना swiftly react करना चाहिए था, उतना swiftly वहाँ पर react नहीं किया, जिसके उपर अमेरिका कभी ये कहना था, क्यूंकि WHO के अंदर चाइना के बहुत सारे लोग है तो उन्होंने WHO को जो है, वो कही न कही अंधेरे में रखने का काम किया, या WHO को जो है, वो slow react करने पर मजबूर किया, जिससे कि WHO ने swift action नहीं लिये, तो अभी दोस्तों क्या किया WHO ने जब ये pandemic पूरा breakout हो गया, तो उन्होंने immediately वहाँ पर 757 million dollars की जो है, वो funding के लिए उन्ह इसके लिए उन्होंने गोहार जरूर लगाई, लेकिन उतना funding नहीं आ पाया, बाद में वहाँ पर जो है, वो 1.9 billion का जो है, वो funding दे दिया गया, उसकी बाद WHO ने अपना काम शुरू कर दिया, वहाँ पर guidelines वगयरा भी उन्होंने दे दी, इसके अलावा WHO का एक और काम था, जो मैं आपको बताना भूल गया, और वो ये है, कि वो हर एक virus के उपर जो है, वो research भी करते हैं, उसके बारे में data भी collect करते हैं, और वहाँ पर डूढने की कोशिश करते हैं, कि इसको हम किस तरीके से fight कर सकते हैं, या इसका potential vaccine किस तरीके से बनाया जा सकता है, तो उसके मु कि किस तरीके से इसको fight किया जाए, हाला कि अब उसके उपर जो है, वो vaccines आने लगी है, जिनके अभी test होने हैं, लोगों को दिये जा रहे हैं, लेकिन अभी भी 100% जो है, वो rate अपना achieve नहीं कर पाए हैं, लेकिन फिर भी WHO जो है, वो अपना काम अभी भी वहाँ पर कर रहा ह है, तो दोस्तों ये है पूरा लेखा जोखा WHO का, कि आखिर WHO क्यों फॉर्म हुई थी, कैसे ये काम करती है, इसके अंदर कौन से कौन से countries हैं, याने कि कितने countries हैं, इनको पैसा कैसे मिलता है, और ये world emergency के वक किस तरीके से act करती है, तो I hope दोस्तों ये video आपको पसंद आया ह और आपको पता चला होगा कि WHO आखिर करती क्या है, तो दोस्तों अगर आपको ये video पसंद आया है, काम का लगा है, तो video को like करना बिलकुल न भूले,